नाम गुंग जाएगा चेहरा ये बदल जाएगा मेरी आवाज ही पहचान है अगर याद रहे सुरो की देवी लता मंगेशकर हिंदुस्तान की सबसे सुरिली आवाज भारत रतन लता मंगेशकर जिने हम प्यार से लता दीदी कहते हैं जन्म 28 सेप्टेंबर 1929 में इंदोर में हुआ इनके पिता स्वर्गिय दिनानात मंगेशकर खुदी एक जानी मानी हस्ती थे नाटक हो या संगीत दोनों में ही इनोंने अपना एक अलग मुकाम बना रखा था ये किस्सा मशूर रहा कि शुरू में लता मंगेशकर को संगीत नहीं सीखाया जा रहा था उनके बाबा दिनानात मंगेशकर के बहुत से शिष्य थे एक मरतबा हुआ यूं कि उनका एक शिष्य गलत काना गा रहा था अपने पापा की गेर हाजरी में ननी लता ने उस बच्चे को ठीक करना शुरू कर दिया और बताया ये राग ऐसे नहीं ऐसे गाया जाता है वो ननी सी बच्ची ये बात से बेखबर थी कि पीछे उसके पीता करने हैं दिनानात मंगेशकर जी ने लता जी की आई से कहा कि मैं तो बाहर के बच्चों को सिखा रहा हूं मुझे एक हयाली नहीं था कि एक गवेया तो हमारे घर में भी है और उस दिन से ही घर में लता जी की संगीत की शिक्षा शुरू हुई बहुत छोटी उम्र में ही लता जी ने अपने पिता के साथ स्टेज पर परफॉर्म करती थी एक मरतबा हुआ यू कि एक नाटक चल रहा था और उसमें नाटक का किरदार निभाने वाले अभी नेता नहीं पोच पाया तो दिनानात मंगेशकर बहुत परिशान थे और ननी सी लता ने जगर कहा कि बाबा कोई बात नहीं कि वो नहीं आया तो गर आप कहें तो मैं उसका रोल निभा देती हूँ दिनानात मंगेशकर कोई जरा अजीब लगा और कहा कहा तो इतनी छोटी सी है और स्टेज पर तु मेरे साथ काना गाएगी अजीब सा लगे गया पर लता जी ने कहा बाबा देखना मैं वन्समोर लेकर आऊँगी एक अवसर तो दे कोई चारा भी नहीं है वो अभिनेता और गायक अभी तक आया तो नहीं है और इस तरह से लता जी ने अपने बाबा के साथ परफॉर्म किया और यकिनन वन्समोर आया लता जी की आवाज ने फिल्म जगत में बहुत धूम अचाई पर इस मुकाम तक पहुचने से पहले लता जी की जिन्दगी में अजब उतार चड़ाओ रहे बच्पन में ही इनके पिता दिनानात मंगेशकर जी जो की खुद एक बहुत बड़े जोतिश के ग्याता थे उन्होंने लता जी से कहा कि देख बेटी तु आगे जाकर इतनी सफल होगी जिसकी कोई कलपना भी नहीं कर सकता लेकिन उस सफलता को देखने के लिए मैं नहीं रहूँगा और हाँ तेरी शादी भी नहीं होगी पूरे परिवार की जिम्मेदारी भी तुझ पर ही रहेगी ननी सी लेता उस समय समझ नहीं पाई कि उसके बाबा बहुत जल्दी जाने वाले हैं और ठीक वैसा ही हुआ अगे जाकर बड़ी जवर्दस्त अभी नेत्री बनी लता मंगेशकर को यह बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि वह एक्टिंग करें और एक मरतबा वह शुटिंग से लोटी घर आकर फुट-फुट के रोने लगी जानती थी कि छोटे भाई बहनों की जिम्मेदारी उन पर ह है एक्टिंग तो करनी पड़ेगी पर जब उनकी माने पूछा कि वह रोई क्यों तो वह कहने लगी कि यह बनावट उनसे नहीं होती मुझे सिर्फ गाना ही गाना है किसमत ने उनकी बात सुनी भी इन्हें संगीत की शिक्षा तो मिली थी पर फिल्म इंडस्ट्री में इन् मास्टर गुलाम हैदर ने ये बात साबित करने का बेडा उठा लिया कि लता जिसी आवाज जी ओर के पास नहीं हैं मास्टर गुलाम हैदर ने एक अहम भुमी का निभाई लता जी के जीवन में कहीं से बड़े ब्रेक बिदिलाए और ये विश्वास भी रखा कि एक दिन सिर्फ इसी की आवाज गुंजेगी बागी सारी आवाज इसकी आवाज के सामने फीकी रहेगी और ठीक वैसा ही हुआ लता मंगेशकर ने एक से बढ़कर एक संगितकार के साथ काम किया चाहे वो मास्टर गुलाम हैदर रहे या नोशाथ साहब शंकर जैकिशन की जोडी रही या मदन मोहन साहब बहतरिन संगित के मालिक सलील चोदरी रहे या फिर रोशन साहब बदलती पिड़ी में लक्ष्मिकांट प्यारेलाल आरडी बर्मन और कल्यांट जी आनन जी के साथ भी इन्होंने खुब गाने का है लता मंगेशकर एक लोती ऐसी गायका रही जिन्होंने कहा कि गाने की रोयल्टी गायक को भी मिलनी चाहिए रिकॉर्डिंग के पेमेंट के बाद भी जब तब वो रिकॉर्ड भी करहा है उसकी कमाई का छोटा सा हिस्सा गायक के हिस्से में आना चाहिए और उन्हें रोयल्टी मिली भी हाला कि प्रोड्यूसर इसके खिलाफ थे राजकपूर सहब ने तो यहां तक कहा था लता में तुम्हें रोयल्टी नहीं दे सकता मैं आपर बिजनेस करने आया हूँ और तब लता जी ने जवाब दिया था राज सहब अगर आप बिजनेस करने आये हैं तो मैं भी फिल्म इंडेस्ट्री में रानी पाग में घुमने नहीं आई और अपनी बात लता जी ने मनवाई ये बात बहुत कम लोग जानते हैं कि लता मंगेशकर बतोर संगितकार भी काम कर चुकी है जी इनके उपर खासा दबाव था कि लता मंगेशकर को भी म्यूजिक डारेक्टर बनना चाहिए पर लता जी म्यूजिक डारेक्टर बनकर दुसरे music director के competition में नहीं पढ़ना चाह रही थी इसलिए इन्होंने अपने शुप चिंतिनों की जीत पर अपना नाम बदला और संगीत भी दिया मराटी फिल्म थी राम राम पाहुना और बतोर संगीत कार लता जी ने अपना नाम रखा था आनंद घन और यह राज भी तब खुला जब एक अवर्ट फंशन में बार-बार आनंद घन को बुलाया जा रहा था और वह वहां मोजूद होते हुए भी स्टेज पर नहीं चड़ रहा था जाहिर सी बात थी कि वो लता मंगेशकर कैसे जाहिर करती कि वो ही लता है और वो ही आनंद घन भी पर लता जी को मंच पर जाना ही पड़ा और इस तरह से लता जी को मंच पर जाना ही पड़ा ये बात भी आगे जाकर पता चली जब लता मंगेशकर एक अलग मुकाम हासिल कर चुकी थी तब इनकी तबियत अचानक खराब हो गई थी मोद के मूँ से इन्हें बाहर निकाला गया था और डॉक्टर नेने बोला था कि कोई आपको धिमा जहर दे रहा था और वो डॉक्टर सही था इनका एक रसोया इन्हें हर रोज धीमा जहर दिया करता था जिसकी वज़े से लता जी की जान भी जा सकती थी पर इनके बीमार पढ़ते ही वो रसोया भाग गया अवार्ट्स के ममले में लता जी ने किर्थिमान इस्थापित किये चाहे वो पद्म भूशन रहा हो या पद्म विभूशन या फिर भारत का सरवोच्य सम्मान भारत रतन जहां तक फिल्म फेयर अवार्ट्स की बात आती है तो लता मंगेशकर जी ने फेसला किया था कि अब नए गायक गायकाओं को मुखा मिलना चाहिए इसलिए एक वक्त के बाद इन्होंने अवार्ट्स लेने से इंकार कर दिया था जब हिंदुस्तान और चायना का युद्ध हुआ तो बहुत से सेनिक शहीद हुए तब लता मंगेशकर जी ने अपनी आवाज में गाना गाया ए मेरे वतन के लोगों चरा आख में भर लो पानी इसे सुन ततकाल प्रधान मंत्री पंडित जवाल लान नहरू रो पड़े थे ये बात भी मशूल रही है कि लता मंगेशकर एक लोती ऐसी गायका है जो गाने के शब्द सुनकर ही उस गाने को रिकॉर्ट करती है यदि कोई भी आपती जनक शब्द हुआ तो लगता जी उस गाने को रिकॉर्ट करने से इनकार कर देती गजले रहे या रोमेंटिक गाने धर्थ बरा गीत रहा या विर सपनों बरा हर जजबात को लता जी की आवाज मिली है पर आज के दिन 6 फरवरी को लता जी का नीदन ह हो गया है वो 92 की थी और वो बीते कई दिनों से अस्पतान में भरती थी लगता मंगेशकर अब भले ही हमारे बीच में नहीं है लेकिन उनके गीत हमेशा हमारे जीवन में मौजूत रहेंगे और उनकी याद दिलाते रहेंगे नाम गुम जाएगा चेहरा ये बतल जाएगा मेरी आवाज ही पहचान है अगर याद रहें कर दो कर दो दो जाएगा बाएगा ये जाएगा चेहरा ये पहचान है वाद है